हेलो फ्रेंज, अगर आपकी स्किन ओयली है तो आपको अपनी स्किन को ट्रीटमेंट देने के लिए कुछ खास जीजों पर गौर करने के ज़रूरत है अकसर कई बार जब भी हमाई स्किन ओयली होती है तो हम अपनी स्किन का सही तरीके से ध्यान नहीं रख पाते हैं और यही छोटी छोटी सी गलतियां हमाई स्किन के लिए काफी महंगी पड़ जाती है आईए जानते हैं कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं टिप नमबर वन, अगर आपका चहरा ओयली है तो आपका अपने फेस को बार बार वाश करना चाहिए ऐसा करने से चहरे पर ज्यादा तेल भी जमा नहीं होता है और हमारी स्किन भी काफी ज्यादा अच्छी दिखाई दीती है आप चाहे तो फेस को वाश करने के लिए थंडे बाली या फिर किसी माइड फेस वाश का इस्तिमाल कर सकते हैं ये आपके लिए काफी अच्छा उप्चिन रहेगा टिप नमबर टू, समय समय पर अपने मुहासों का उप्चार करना भी बहुत जरूरी है आप चाहे तो डौक्टर से दवाई लिखवा सकते हैं या फिर किसी अच्छी मॉस्चिराइजिंग क्रीम का भी इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे कि आप इसे जरूरत से ज्यादा इस्तिमाल ना करें क्योंकि ऐसा करने से चहरे के उपर मुहासों पर पपड़ी जन सकती है जो देखने में काफी भद्धी दिखाए देती है टिप नमबर थ्री कई लोगों को लगता है कि यदि उनकी स्किन ओयली है तो वो अंदर से हाइडरेट है और मॉस्चिराइजर के जरूरत बिलकुल भी नहीं है जग्की ऐसा बिलकुल नहीं है अपनी चहरे को हाइडरेट रखने के लिए और मॉस्चिराइजर बरकरार रखने के लिए चहरे पर मॉस्चिराइजर का प्रयोग ज़रूर कीजे सो दोस्तों अगर आपकी स्किन ओयली है तो इस वीडियो को जरूर देखिए मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिट वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए